नमस्कार, मैं हूं ब्रजेश कुमार और आप देख रहे हैं JANSAGAR NEWS। अभी हम मौजूद हैं सोनहर पंचायत के सोनहर गांव में, जहां हमारे साथ बात करने के लिए उपस्थित हैं सोनहर पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी गुँजन पांडेय जी। आइए हम बात करेंगे उनसे कि आखिर वो क्या नया करेंगे और क्या नया बाहर लेके आएंगे कि लोग उनको वोट देंगे। सबसे पहले सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
जी नमस्कार।
और मुखिया जी, इस बार आप चुनाव की तैयारी शायद दूसरी बार कर रहे हैं, पिछले बार भी लड़ चुके हैं क्या?
जी। जी जी।
मुखिया जी, आपको लोग वोट क्यों देंगे?
देखिए, हमको वोट लोग इसलिए देंगे कि अभी तक जो पूर्व में हमारे मुखिया जी हैं, कोई भी विकास का कार्य उस तरह का नहीं कर पाए हैं, जो कि हम अभी जनसंपर्क में हैं। हमसे सारे लोग, सारी जनता जो है अपना अपना दर्द बयां कर रही है और वो दर्द कहने का मतलब आप स्पष्ट रूप से उसको देख सकते हैं कि कहीं चार नंबर वार्ड, वार्ड का टंकी फट गया, नल का पानी नहीं मिल रहा है, तो कहीं स्थिति है कि मतलब हाथ कचरा इतना गली में है कि आदमी उसमें बढ़िया बढ़िया मकान बना के भी उसमें मजबूर है चलने को। तो इसलिए सारी जनता जो है, हमें पूरा आत्मिक विश्वास है कि एक स्पष्टवादी नेता जो है ढूंढ रही है और इसीलिए हमको वोट करेगी।
मतलब इस पंचायत की जनता जो है पिछले वाले मुखिया जी से उब गई है, इसलिए वो आपको वोट देगा।
जी जी बिल्कुल उब गई है, बिल्कुल उब गई है। और ख़ास करके मैं अपने गांव के बारे में कहूँगा कि मेरा गांव लगभग छः सात सौ घर का बस्ती है, जिसमें विकास इन्होंने जो करवाया था, जो गली बनवाया था, उसको भी आपको जल नल की योजना के लिए उसको कोड़वा दिए और कोड़वाने के बाद उसका जो ढलाई करना था वो ढलाई वाला कार्य नहीं हो पाया, जिसके वजह से पूरा गली जो खराब हो गया, हो चुका है।
मतलब गली भी खराब हो चुका है, मतलब इनका सारा काम लगभग फेल होने के कगार पे है।
हाँ, फेल होने के कगार पे है और स्पष्ट है और पूरे प्रामाणिकता के साथ मैं बोल रहा हूँ कि मतलब उसका फ़ोटो भी है हमारे पास या वीडियो भी हम घूम रहे हैं तो जी।
अच्छा गुँजन जी, इस बार आपका डायरेक्ट लड़ाई किस प्रत्याशी से? चूँकि इस बार चुनाव में बहुत सारे प्रत्याशियों का अभी बोलबाला होगा, लोग बहुत सारे लोग जनसंपर्क कर रहे होंगे, कुछ पूर्व मुखिया होंगे, कुछ अभी के मुखिया होंगे।
जी। जी जी।
आपका लड़ाई किस प्रत्याशी से, डायरेक्ट लड़ाई?
मेरा डायरेक्ट लड़ाई जो है पूर्व जो मुखिया है, हाँ, इन्हीं के साथ है।
अभी के जो
और बाकी के जो हैं तो वो अभी लड़ रहे हैं तो दस साल सेवा कर चुके हैं समाज, उनके बारे में जनता जो है, हाँ, तो वो भी लड़ रहे हैं।
अच्छा, मतलब दस साल पहले वाले भी लड़ रहे हैं।
तो सत्ता में रह के जो व्यक्ति दस साल तक सत्ता में रहे और हमारे पंचायत का कोई विकास नहीं हुआ, तो जनता जो है वो उस बात को जो है वो डायरेक्ट समझ रही है कि जो व्यक्ति दस साल तक सत्ता में रह के नहीं कर पाया अब वो आके भी चुनाव में क्या कर सकता है इस समय। इसलिए हमको पूरा विश्वास है कि हमारी जनता जो है हमारे साथ है।
नहीं, अक्सर देखा जाता है कि जो लोग अभी सत्ता में रहते हैं तो वो अपने काम का बुराई कभी नहीं करते हैं, बोलते हैं कि हम विकास हुआ है, नहीं विकास हुआ है।
जी। जी जी।
आपको क्या लगता है इस पंचायत में जो विकास मान लीजिए उनके द्वारा हुआ है, ये पूरे पंचायत का विकास हुआ है या सिर्फ उनके घर परिवार का विकास हुआ है?
जी। ये देखिए, उनका खुद का विकास हुआ है, क्योंकि देखिए अभी जो स्थिति है हमारे यहाँ, ढलाई का काम जो नहीं बोल रहे हैं कि हुआ भी था तो उसको कोड़वा के ख़त्म कर दिया गया है, नल जल का वही स्थिति है। और साथ साथ सामाजिकता से इनको कोई लेना देना नहीं है। समाज से कोई बन गया उसके बाद कोई भी जनता से किसी तरह का कोई मर्सिव नहीं है कि हमारी जनता हमको अगर जिताई है तो उसका किस प्रकार हमको सेवा करना चाहिए। तो ये बात स्पष्ट है।
आ, मतलब ढलाई और गली नली एक अलग मुद्दा है, बहुत सारी योजनाएं हैं पंचायत में, आ, नल जल के सिवाय आवास योजना है, हर सब वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन है, तो इसमें कहाँ तक ये सफल रहे हैं?
जी। जी जी। जी, उसमें भी आपको बहुत सारा बहुत सारा सर हम बता रहे हैं आपको, ये अभी भी हमारा हमारे जो दलित परिवार के लोग हैं, पिछड़े अति पिछड़े के लोग हैं, वो सारे लोगों का कच्चा का मकान अभी सामने दिखाई दे रहा है। और जनसंपर्क में हम घूम रहे हैं तो सारे लोग बता रहे हैं कि देखिए ना, हमारा घर गिर जाएगा, कब हम दब जाएंगे इसमें, और अभी तक कोई भी कार्य नहीं हो पाया है और देखने को भी मिल रहा है।
अभी अगर आप चुनाव जीतते हैं क्या नया करेंगे?
जी। देखिए, अगर हम हमारी सरकार आती है, हम अगर मुखिया बनते हैं, यहाँ हमारी पिंकी पांडे जो है प्रत्याशी है, हमारी पत्नी है, तो सबसे पहले हम अपने गांव के सुरक्षा को देखते हुए अपने गांव में 12 सीसीटीवी कैमरा लगवाएंगे।
जी।
इसलिए लगवाएंगे ताकि हम अपने गांव को बिल्कुल सुरक्षित कर सकें, हमको पता चले कि हमारे गांव में क्या चल रहा है। तो ये चीज़ हम करेंगे अपने लोगों के सहमति से। ऐसा नहीं है कि जो जिन लोगों का इच्छा नहीं होगा कि नहीं सीसीटीवी कैमरा हम यहाँ नहीं लगने देंगे तो हम ज़बरदस्ती लगाएंगे। वैसे मेन मेन पॉइंट पर जैसे चारों तरफ से हमारा रोड आ रहा है, हाँ, जितने चौक चौराहे उसमें सीसीटीवी जी सीसीटीवी कैमरा लगवाएंगे।
मतलब जो चौक चौराहा है वहाँ, जो जो अंधेरी गलियाँ हैं वहाँ।
और साथ साथ मैं आपसे स्पष्ट बता दे रहा हूँ कि हमारे एक बहुत पुराने शंकर जी हैं, बहुत पुराने हैं, तो उनको जो लोग हैं अतिक्रमण उनका ज़मीन करके, सोशल सेंटर का ज़मीन है, उसको लोग अतिक्रमण करके पिछड़े ही हैं और उसको धीरे धीरे समाप्त किया जा रहा है। तो मेरे मेरी सरकार जैसे ही आएगी तो पूरे गांव में वो बीच का ज़मीन है वो किसी को हम अतिक्रमण नहीं करने देंगे। और साथ साथ जो लोग अतिक्रमण किए हैं, अगर उस तरह के व्यक्ति हैं कि उनका घर दरवाज़ा या नहीं है, तो उन लोगों का ज़मीन का भी हम व्यवस्था कहीं ना कहीं बनवाएंगे कि हमारा दलित परिवार हो या कोई भी हो, ऐसा न समझे कि मुखिया जी हमको उजाड़ने के लिए आए हैं, क्योंकि हम अपने गांव के हैं, अपने मातृभूमि में हम किसी को बसाएंगे नहीं तो उजाड़ के हमको क्या मिल जाएगा। इसलिए ये काम जो है इन इस इन दोनों चीज़ों का हम प्रथम प्राथमिकता देते हैं और उसको फर्स्ट आवर में करके दिखाएंगे।
मतलब लोग आप जो ये वादे कर रहे हैं, सीसीटीवी और ये गली और ये शंकर जी का मंदिर, इस सब चीज़, इन सब मुद्दों से आपको वोट दे देगी?
जी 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 जी, इसलिए हम बोल रहे हैं कि अगर हमारे गांव के लोग ही जब सुरक्षित नहीं रहे रहेंगे तो हम मुखिया सरपंच चाहे कुछ बन के क्या करेंगे। तो जब तक हम उस चीज़ का, जैसे हमारा गांव बहुत बड़ा बस्ती है, तो यहाँ पे जनसंख्या होने के कारण कहीं कहीं झगड़ा मार वगैरह भी मतलब स्वाभाविक है, आदमी कुछ कुछ बातों को लेकर लड़ झगड़ जा रहा है। तो एक मजिस्ट
एक चीज़ और है, यहाँ अभी आप बोले झोपड़ी वोपड़ी सब दिख रहा है, बहुत ऐसे लोग होंगे जिनका उस लिस्ट में नाम ही नहीं है, उन उनके लिए आपका क्या प्रयास होगा?
जी जी है,
क्योंकि बहुत लोगों का आवास में बीपीएल में नाम नहीं है,
तो उनके लिए नाम नहीं है तो जुड़वाने का काम करेंगे उन लोगों का, जिन लोगों का चिन्हित दे। और एक चीज़ कर रहे हैं कि हम अपना मेंबरशिप दे रहे हैं, आप देख सकते हैं उस चीज़ को। इस मेंबरशिप में हम संख्या से कोडिंग कर रहे हैं अपने लोगों का, तो जी तो अपना मेंबर जोड़ रहे हैं, तो इसको हम अपना पार्लियामेंट समझ रहे हैं और हमारा पार्लियामेंट जो पास करेगी, हम सेवक हैं तो सेवक हैं तो जो हमारा पार्लियामेंट पास करेगी उस विकास की ओर हम हमेशा अग्रसर रहेंगे।
मतलब कमेटी टाइप का बना के आप संग। अच्छा, आने वाले चुनाव के लिए आप अपने पंचायत की जनता के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी संदेश यही देना चाहते हैं कि आप लोग सारे ईमानदार लोग, जितने ईमानदार लोग हैं, सारा लोग एक जगह हो जाइए। बाकी हमारी सरकार आती है तो हम हर स्थिति में आप लोगों का सेवा इतना सुदृढ़ करेंगे। कुछ देखने को मिल रहा है हमको कि जैसे मार झगड़ा कोई कर रहा है और एफआईआर में नाम किसी और का चला जा रहा है, तो ये सब पचड़ाबाजी हर स्थिति में हम अपने गांव समाज में नहीं करने देंगे, चाहे वो कितना ही बड़ा व्यक्ति क्यों ना हो। अगर हमारा जनता अगर निर्दोष है तो उसका साउंड उतना हम समझते हैं कि नहीं है कि गुँजन पांडेय के रहते हुए हमारे निर्दोष व्यक्ति को किसी को फंसा सकता है। ये काम हम निश्चित रूप से
इस सब पंचायत का सीट जो है महिला के लिए है और महिला की आधी आबादी होती है, आप अगर चुनाव जीते हैं तो महिलाओं के लिए क्या अलग करेंगे?
जी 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 जी, महिलाओं के लिए हम ये व्यवस्था बनाएंगे कि जैसे रोज़गार के अवसर हमारे मुख्यमंत्री जी द्वारा भी प्राप्त हो रहे हैं, तो हमारे गांव के लोग उस चीज़ को कुछ लोग तो जानते हैं जो पढ़े लिखे हैं और कुछ लोग नहीं जानते हैं। तो जो लोग नहीं भी जानते हैं उन उन योजनाओं को और पढ़ी लिखी जो महिलाएं हैं उन लोगों को उद्यमी योजना, चाहे बहुत सारी योजनाएं जो चल रही है सरकारी,
मतलब आप पंचायत में ही लोगों का रोजगार की व्यवस्था करा देंगे।
जी व्यवस्था बनाएंगे ताकि हमारे लोग जो है सुदृढ़ बने और उनका बाल बच्चा परिवार जो है खुशहाल रहे, हर आदमी के चेहरे पे खुशी रहे। इसी उम्मीद के साथ हम जो आत्मिक विश्वास के साथ समाज में आए हैं।
तो ये थे गुँजन पांडेय जी, जो आने वाले अभी पंचायत चुनाव जो चल रहा है उसमें सोनहर पंचायत से नॉमिनेशन करेंगे और भावी प्रत्याशी भी हैं। यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं, हम कुछ बुजुर्ग लोग दिख रहे हैं, इन लोगों से हम जानना चाहेंगे कि आखिर ये लोग क्या कहते हैं।
हाँ, बात कर लीजिए।
चाचा, अभी जो मुखिया जी बानी यहाँ के कितना काम कइले बानी अभी जो वर्तमान मुखिया बा?
हम तो अभी पंचायत के एरिया में नहीं घूमे हैं।
गांव में भोखम ना, गौवा में तो गली नली सब बनल होई।
और बना है और नहीं बना है।
अच्छा ई चाचा से बोले। अच्छा, नल जल वाला जौन सिस्टम बा चाचा, सब घर में पहुंच गइल बा का?
ना।
मने रउआ के यहाँ नल के पानी ना गिरे?
ना ना हमरा के ना ना।
टंकी उंकी बनल बा? मने मुखिया जी कैल ही नहीं तो मने ई स्थिति जौन बा कमो बेस एह गाँवे के बा कि पूरा पंचायत के बा?
ना। नाही पूरे पंचायते के बा त।
मने हर पंचायत में हर वार्ड में मोटा मोटी ऐसे ही नल जल ऐसे ही बिछ गइल बा, पैसा रिलीज हो गइल बा।
हाँ हाँ हाँ।
मतलब मुखिया जी ई आ- जो रउआ प्रत्याशी बानी जी यहाँ लग रउआ सब यहाँ सब बैठल बन जाए, इनका ऊपर का विश्वास बा रउआ सबके?
हाँ। अब विश्वास के का कहल जाई
मने आखिर कुछ होई ना कि बदलाव चाहत हो कब जाना?
हाँ बदलाव तो चाही।
मतलब बदलाव के नाम पर रउआ सब इनको के जिता सकी ना जा।
जी। जी।
तो ई रहे सोनहर पंचायत के मूड। हमारा साथ बनल रही जा, आगे देखत रही जा JANSAGAR NEWS। धन्यवाद।